नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं कि आप पेंटिंग ठेकेदार कैसे बन सकते हैं। बहुत से लोगों के कमेंट आए हैं कि पेंटिंग कॉन्ट्रैक्टर हम किस प्रकार बने, आ, काम कैसे मिलेगा और कैसे काम करेंगे, क्या-क्या लगेगा, ये सारी फुल डिटेल्स बताने वाला हूँ इस वीडियो में। बने रहिए कंटिन्यू, ठीक है। दोस्तों, अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जो इस प्रकार की वीडियो आपको मिलती रहेगी। अगर कंस्ट्रक्शन लाइन में हैं या फिर आप ठेकेदार बनना चाहते हैं तो आप किस प्रकार करेंगे, इसके वीडियो आपको चैनल के पेज पर मिल जाएंगे, ठीक है। इस वीडियो में सिर्फ बात करने वाले हैं कि पेंटिंग के ठेकेदार कैसे बनेंगे, आपको क्या-क्या लगेगा, आप किस प्रकार इसकी टीम बनाएंगे, आपको और क्या लगेगा, ये सारे डिटेल्स बताने वाला हूँ, है ना। तो बने रहिए कंटिन्यू एंडिंग तक अगर आप बनना चाहते हैं या काम किस प्रकार करेंगे। तो सबसे पहली बात आती है कि अगर आप ठेकेदार बन रहे हैं तो आपके पास होना चाहिए, थोड़ा नॉलेज होना चाहिए कि आप उस फील्ड में काम कर रहे हैं तो आपको उस फील्ड का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि एक नया मकान बन रहा है तो वहाँ पर एक डिज़ाइनिंग के हिसाब से उनने डिज़ाइन कर रखा है कि इस प्रकार से डिज़ाइन होगा मकान का पूरा और इस प्रकार से पेंटिंग होगी पूरी। तो उस डिज़ाइन के हिसाब से पूरा पेंटिंग करते आपको आना चाहिए कि कितना आपको मटेरियल्स यूज़ करना है, कितना पानी यूज़ करना है, ये सारा आपको अगर ये तभी कर पाएंगे जब आपको नॉलेज होगा इस फील्ड में आप काम कर रहे हैं। बहुत से लोग हैं जो इस प्रकार के काम कर कर के आगे अपने खुद के कॉन्ट्रैक्ट लेना चालू कर दिए हैं, क्योंकि उनको कुछ नहीं लगता है, ना इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लगता है, ना ही पैसे लगते हैं, ना ही कुछ और लगता है। चार पांच वर्कर ले लिए, अपने टीम ले ली और चालू कर दिए। ये होता सिर्फ नॉलेज और अपनी जान पहचान रिलेशनशिप के हिसाब से, क्योंकि आपके आपके पास रिलेशनशिप है, रिलेशन है या फिर आप थोड़ा बहुत नॉलेज है तो आपको आराम से इसमें काम मिलते रहेंगे। बहुत से ऐसे लोग हैं जो दो साल तीन साल काम करें, अच्छे से नॉलेज रखते हैं और इस फील्ड में काम करते हैं तो आगे जाके इसके खुद के ठेके लेने चालू कर देते हैं। तो इस फील्ड में और क्या होना चाहिए, आपके पास एक तो टीम होनी चाहिए और नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि और इसके बाद क्या है, अपने पास टीम होनी चाहिए जो भी काम कर रहे हैं आपके पास थोड़ा बहुत नॉलेज रखते हो कि जो भी आपने टाइम पीरियड रखा है कि दो महीने, डेढ़ महीने, तीन महीने का जो भी आपका अगर काम के हिसाब से आपने रखा है कि इस, इस तीन महीने का काम तीन महीने से पहले ही हो जाना चाहिए, न कि तीन महीने के चार महीने, साढ़े तीन महीने ऐसे ले रहे हैं तो उसमें क्या है, लॉस हो जाता है। ठेकेदार उसी बेस पे प्रॉफिट कमाता है जब उनका टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छा हो। आप आपने टाइम को कंट्रोल कर लिया, टाइम से पहले ही आपने काम को क्लियर कर दिया तो आपको हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट होगा उसमें, क्योंकि जो भी आप कमाएंगे वो लेबर बेस पे ही कमाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बात आती है कि आपको काम कैसे मिलेगा।
ठीक है, तो सबसे पहली बात आती है कि आपको रिलेशनशिप बना के रखना है कि आप वहाँ पर भी काम कर रहे हैं, वहाँ पर आपकी खुद की मार्केटिंग करते रहना है कि मैं ये काम करता हूँ, या तो फिर आप छोटे पैम्पलेट छपा लेने हैं कि जो भी लोवेस्ट प्राइस में, तो आपको क्या है बांटते रहना है। और लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा contractor जो बिल्डिंग वर्क्स में काम करते हैं, कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग डेवलप करने का काम कर रहे हैं, बिल्डर से, इन लोगों से आप ज़्यादा जान पहचान में रखिए कि मैं इस पेंटिंग का contractor हूँ, अगर ज़रूरत हो तो इस प्रकार से आपके खुद के जो पैम्पलेट है वो आप देते रहिए, तो धीरे धीरे आपका जो मार्केट वैल्यू बढ़ती रहेगी। तो इस प्रकार से आप खुद की ठेकेदारी में आगे इसमें बढ़ा सकते हैं। तो दूसरी बात आती है कि इसमें आप पैसे कैसे कमाएंगे, कितने कैसे ले काम। इसमें स्क्वायर फीट के हिसाब से पैसे लेते हैं कि स्क्वायर फीट के पर रेट स्क्वायर फीट आप कितना चार्ज लोगे, जो भी डिपेंड करता है आपके एरिया के हिसाब से कि आप कि कौन से सिटी में रहते हैं, कहाँ पर रहते हैं, तो उस हिसाब से आपको क्या है, आपको आ, पता करना है कि हमारे जहाँ पर भी रहते हैं वहाँ पर पर स्क्वायर फीट पेंटिंग का क्या चार्ज लेते हैं, उस हिसाब से आपको भी आ, लेना है, आपको पता करना है। और इस और आ, बात होती है कि जैसे कि फ़िक्स रेट पे ले लेते हैं कि मान लेते हैं इतने हज़ार रुपये इतने पेमेंट पे फ़िक्स रेट में करके दे दीजिए, तो इस प्रकार से भी करते हैं, तो ज़्यादातर प्रॉफिट होता है आपको स्क्वायर फीट के हिसाब से आप ले लीजिए तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। और टाइम मैनेजमेंट को ध्यान रखते हुए आपको इस प्रोजेक्ट को पूरा करना है। तो इस प्रकार से आप का पेंटिंग के contractor बन सकते हैं, ठेकेदार बन सकते हैं। तो आपको क्वालिटी रखनी है अपने काम में और अपने आप आपकी मार्केट वैल्यू बढ़ती रहेगी और धीरे धीरे इसमें आप अच्छे से काम कर सकते हैं, बड़े से बड़े प्रोजेक्ट ले सकते हैं। तो ये था थोड़ा सा वीडियो, आपको अच्छा लगा तो लाइक करो और सब्सक्राइब करो, क्योंकि इससे रिलेटेड वीडियो आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।